आइए हमारे बाकी टेक्निकल एक्सपर्ट्स भी जुड़े हुए हैं, उनसे भी कुछ एक स्टॉक्स और काउंटर्स पे एक बार व्यू ले लें। और लगातार हम देख रहे हैं कि कुछ एक आईटी काउंटर्स पे जो है नज़र ज़रूर है, जहां पे कल हमने देखा था कुछ एक Brokerage Reports आई थी एचसीएल टेक पे, आज LTIMindtree Brokerage Reports के दम पे फोकस में रहेगा। यहाँ पे सिटी की बिकवाली की सलाह आई है, 5635 के टारगेट्स दे रहे हैं। हालांकि जो कमेंट्री है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव साइड नहीं है, थोड़ी मिक्स कमेंट्री आ रही है। आ, ये डिमांड को लेकर काफ़ी पॉजिटिव है, पर ये भी कह रहे हैं कि डिस्क्रिशनरी स्पेंड में थोड़ी सी कटौती ज़रूर है, तो मिली-जुली कमेंट्री कहेंगे। ऐसे में अंशुल, LTIMindtree आप चार्ट्स पे कैसे देख रहे हैं, क्या यहाँ पे कोई ट्रेड बनता है?
फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट आया था छह हजार दो सौ रुपए पे, जिसका टारगेट छह हजार पाँच सौ, छह हजार पाँच सौ पचास के करीब था, तो वहाँ ऑलमोस्ट वहां तक रैली कर चुका है, सौ रुपए और बचा है, तो यहाँ से फ्रेश बाई का सौदा नहीं रहेगा, लेकिन जिनके पास है उनको होल्ड करना चाहिए। छह हजार पाँच सौ पचास, छह हजार पाँच सौ के लेवल मिल सकते हैं, वहां पे थोड़ा सा एक्सटेंडेड हो जाएगा stock twenty day moving average से, तो छह हजार पाँच सौ पचास के पास शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए।
6550 के बाद शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को आप थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दे रहे हैं। हम देख भी रहे हैं कि एक तरफा रैली स्टॉक में हमने देखी है, उसके पहले थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आप ज़रूर कर सकते हैं। आ, अगर आ, बात करें L&T की, तो यहाँ पे भी गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट है, खरीदारी की राय के साथ 3700 के टारगेट्स दे रहे हैं, जो कि मौजूदा स्तर पे भी आप L&T को उन्हीं भाव के आसपास ट्रेड करते हुए देखेंगे। राहुल, आपसे समझना चाहेंगे, राहुल घोष, कि कैसे आप देख रहे हैं एल एन, L&T को, क्योंकि यहाँ पे आ, हम देखें कि थोड़ा सा स्टॉक मूवमेंट ज़रूर दिखा रहा है, पर आ, क्या यहाँ पे आ, कोई फ्रेश बाय बनता हुआ दिख रहा है?
अ, अभी फिलहाल तो कोई फ्रेश बाय नहीं बन रहा है स्टॉक पे। स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। फरवरी से आप नोटिस करेंगे 3800 के ऊपर सेलिंग आ जाता है और जब भी 3300 के आसपास आ जाता है फिर से बाइंग आ जाता है, तो एकदम बीच में है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है कि आप, अ, जो बोलिंजर बैंड बहुत ही पॉपुलर टेक्निकल इंडिकेटर है वो टेपर करता हुआ नजर आ रहा है, जिसका मतलब कोई एक्सपेंशन अभी कार्ड्स में हाल फिलहाल में नहीं एक्सपेक्ट कर रहे। एक ब्रेकआउट के लिए स्टॉक को 3800 के ऊपर ट्रेड करना चाहिए, जहां पे हम लॉन्ग ले सकते हैं। अ, एक छोटा सा स्टॉप लॉस 3650 पे रख के, but until then no trade on the long side.
Okay, तो फिलहाल L&T पे भी कोई ट्रेड नहीं बन रहा है, पर आज इंश्योरेंस स्पेस पे जेपी मॉर्गन की काफ़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है, जहां पे उनका कहना है कि सेकेंड हाफ, इस साल का सेकेंड हाफ जो है मार्जिन्स के लिए इंश्योरेंस स्पेस में आप देखेंगे कंपनीज के लिए बेहतर रह सकता है अगर हम इसे कंपेयर करें first half of the financial year से। ऐसे में उनकी जो पिक्स सामने आई हैं उसमें सबसे ज़्यादा वो भरोसा जता रहे हैं न्यू इंडिया इंश्योरेंस पे। उनका कहना है कि यहाँ पे फंडामेंटल्स इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं।
हालांकि एलआईसी पे उन्होंने अपना अंडरवेट स्टैंड बरकरार रखा है। कहना है कि मार्जिन्स पे जो है थोड़ा सा प्रेशर ज़रूर आ सकता है। अब दोनों ही कैश सेगमेंट के स्टॉक्स हैं, पर देवांग आपसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस पे राय आ, मुझे ये लेनी है कि क्या यहाँ पे फ्रेश बाय या एक्यूमुलेशन की स्ट्रैटेजी अपनाएं, क्योंकि देखिए स्टॉक थोड़ा मोमेंटम ज़रूर दिखा रहा था पर अपने रेजिस्टेंस से 300 के आसपास से फिसलता हुआ दिखा है, पर क्या मौजूदा स्तर ठीक रहेगा नई एंट्री के लिए?
इंश्योरेंस की बात करूँ, डेली चार्ट स्टॉक अभी भी एक नेगेटिव ट्रेंड में है। जब तक ये स्टॉक 250 के ऊपर नहीं जाता तब तक अवॉइड करने की सलाह रहेगी। 230 के अराउंड सपोर्ट है, तो जब 250 के ऊपर अगर स्टॉक निकलता है तब उसमें एंट्री की सलाह रहेगी।
तो फिलहाल टू एट्टी के ऊपर जाए तब आप इसमें एक एंट्री बनाने की आप कोशिश करें, ये राय आती हुई आपके लिए। आ, बात करें हम तो न्यू इंडिया इंश्योरेंस पे, तो इंश्योरेंस स्पेस पे तो हमने नज़र डाली, पर कुछ एक और काउंटर्स पे आ, बात करते हैं जहाँ पे एक अच्छा पैटर्न बन रहा है। आ, एक बार आरती इंडस्ट्रीज आप चेक करेंगे अंशुल, क्योंकि ये देखिए स्टॉक की काफ़ी पिटाई हो चुकी है, 560 के आसपास जो है वो ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। क्या इसे ब्रेकडाउन के तौर पे देखें या फिर ये देखें कि अच्छे सपोर्ट के पास है और थोड़ा सा एक्यूमुलेशन की स्ट्रैटेजी अपनाएं?
आ, बिल्कुल इसको ब्रेकडाउन की तरह देखना चाहिए, आपने सही स्पॉट किया। यहाँ से डाउन साइड दिख रही है, लोअर हाई बना है वीकली मंथली दोनों चार्ट पे, तो लोअर लो बनाने की पॉसिबिलिटी काफी आई है। 437 वीकली और मंथली पे स्विंग लो है।
काम करते हैं, शुरुआत बायोकॉन से करते हैं, जहाँ पे एलआईसी की होल्डिंग अब पाँच परसेंट से ज़्यादा हो चुकी है। धीरे धीरे की खरीदारी की और ये दोनों शेयर सिंजिन और बायोकॉन दोनों को दोनों एक्टिव शेयर्स में से एक है। अंशुल जैन एक बार ज़रा चेक करके बताइए आज का ट्रेड क्या बनता है। मैं इन बिटवीन ये आपको बता देता हूँ कि बायोकॉन आज एफ एंड ओ बैन में नहीं है, तो बैन में नहीं है, ज़रा देख के बताइए कैसे ट्रेड करना है।
देखिए डिम्पी जी, बायोकॉन में 41 डेज का कप हैंडल पैटर्न ब्रेकआउट था, वहां से 9 दिन की कंसोलिडेशन है। कल की कैंडल थोड़ी सी खराब है, प्रोबेबली 370 365 के लेवल तक ये नीचे रिट्रेस कर सकता है, वहां से बाइंग करके चलना चाहिए। ऊपर में 400 रुपए तक के टारगेट मिल सकते हैं। पैटर्न का जो ब्रेकआउट है वॉल्यूम के साथ है, पुल बैक थोड़ा सा डीप हो सकता है, बट इवेंचुअली 395 से 400 तक ये स्टॉक जाएगा।
ठीक है, ये जो विंडफॉल को स्क्रैप किया है इसका बेनिफिशरी भी हो सकता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ भी, है ना, और इसका बेनिफिट ONGC के पास भी आ सकता है। तो एक बार ज़रा रिलायंस इंडस्ट्रीज़, राहुल सर आप इसका चार्ट चेक करेंगे, यही इस मार्केट के अंदर फेड वाली चीज़ को हटा के लिक्विडिटी अपने मार्केट की कोर स्ट्रेंथ का सूचक बन सकता है। उनतीस सौ बहुत अच्छे से होल्ड कर रहा है बट तीन हज़ार को दिखा नहीं पा रहा है। सर इस खबर के दम पर आज हो सकता है छोटा मोटा गैप मिल जाए, उसके बाद कोर ताकत कितनी है, स्ट्रेंथ कितनी है इसके पास?
रिलायंस एक सपोर्ट लेवल अराउंड 2900 के आसपास, वहाँ से एकदम बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैंडल अच्छे वॉल्यूम्स के साथ बना के ब्रेकआउट हुआ है अपसाइड की तरफ। लास्ट टाइम भी आप लास्ट दो तीन बार एक्चुअली चार्ट में देखेंगे, अगस्त में भी आप देखेंगे, जून में आप देखेंगे, इसी सपोर्ट लेवल से बाउंस हुआ है। तो इस सपोर्ट लेवल से जो बाउंस है can take the stock up to 3000, but 3000 से 3150 पे एक सप्लाई लेवल है, तो जो अपवर्ड ट्रेजेक्टरी है वो थोड़ा स्टंटेड हो सकता है इसके कारण से। बहुत ही शॉर्ट टर्म मूव 2-3% ऊपर की तरफ प्ले कर सकते हैं, बट उसके द सप्लाई, द नेक्स्ट, जो नेक्स्ट सप्लाई है उसको टेक आउट करने के बाद ही अगला मूव ऊपर की साइड आ सकता है।
ठीक है, <clears throat> तो पहले क्रूड पर साढ़े अठारह सौ रुपये प्रति टन का विंडफॉल टैक्स था, सरकार ने उसको हटा दिया है। तो OMCs के लिए, ONGC के लिए, रिलायंस के लिए ये पॉजिटिव खबर है और व्यू आपके लिए इन स्टॉक्स पर। आज ऑटो पर जरा एक बार अंशुल जी आप व्यू दीजिए। लगातार चला ये शेयर और आउट परफॉर्म भी किया है कहीं ना कहीं बाजार को। बजाज ऑटो ने बारह हज़ार रुपये के आसपास का भाव हो गया रिकॉर्ड ऊंचाई पर। कल इन्होंने दो बाइक्स लॉन्च की। अब ये सीएलएसए जो कह रहा है कि नहीं, लक्ष्य सात हज़ार रुपये का अंडर परफॉर्म की रेटिंग कायम है और उनके कंसर्न्स ये है कि एक्सपोर्ट मार्केट में थोड़ा प्रेशर रह सकता है, 250 सीसी प्लस में जो है कंपटीशन को लेकर सतर्क रहना होगा। आपको लगता है कि सात हज़ार थोड़ा ज़्यादा नहीं हो गया? ट्रेड करने वाले करें क्या आज?
देखिए अभिषेक जी, चार्टिकली अगर देखें तो न्यूज बेस से बिल्कुल मैच नहीं करता है। दस हजार एक सौ पे जब कप हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट आया था, वहाँ से ग्यारह हजार पाँच सौ और बारह हजार पाँच सौ दो टारगेट हमने ET Now Swadesh पे डिस्कस किए थे। पहला टारगेट कंप्लीट होने के बाद कंसोलिडेशन किया और वापस से ब्रेकआउट आ रहा है, तो ये दूसरे टारगेट बारह हजार पाँच सौ की तरफ जा रहा है। तो बारह हजार पाँच सौ पे थोड़ा सा स्टॉक एक्सटेंडेड हो जाएगा, वहां पे शॉर्ट टर्म प्लेयर्स को प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए। लेकिन ओवरऑल अगर चार्ट देखें डेली, वीकली या मंथली, तो स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, ट्रेंड इंटैक्ट है, किसी भी तरह का डेंट भी नहीं है, एक छोटा सा नीजक रिएक्शन भी नहीं है। तो मैं कंप्लीटली स्टॉक पे बुलिश हूँ। बारह हजार पाँच सौ पे एक्सटेंडेड रहेगा तो short term players profit booking कर सकते हैं, बट वापस से बेस बना के ये स्टॉक ऊपर की तरफ ही चलेगा। तो ऐसी कोई दिक्कत दिख नहीं रही है, आराम से होल्ड कर सकते हैं। Long term players, short term players बारह हजार पाँच सौ पे एक बार प्रॉफिट बुकिंग करें।
ठीक है, 12,500 पर जाकर ही प्रॉफिट टेकिंग करें, मतलब यहाँ से भी गुंजाइश अभी साढ़े पाँच सौ, छः सौ रुपये चलने की बजाज ऑटो की।